आज हम सूजी आलू का स्नैक्स बनाएंगे। इसको बनाने के लिए आपको बहुत ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यह स्नैक्स बहुत ही कम चीज़ों में झटपट से बनकर तैयार हो जाता है। ये खाने में स्वादिष्ट होता ही है और इसे बनाना भी आसान है।
नमस्कार, आप सभी के मेरे चैनल पर स्वागत है। तो चलिए हम रेसिपी बनाना शुरू करते हैं।
स्नैक्स बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक कप सूजी लिया है। सबसे पहले हम सूजी को पकाएंगे। कढ़ाई में एक बड़े चम्मच तेल डालकर गर्म कर लेते हैं। तेल गर्म हो गया है। अब इसमें आधी छोटी चम्मच सफ़ेद तिल डालेंगे और इसी में आधी छोटी चम्मच जीरा डालेंगे। पहले हम जीरा और तिल को अच्छे से चटकाएंगे। इसको हम चलाते हुए हल्के सुनहरे रंग में भुनेंगे, जिससे इसमें कच्चापन न रहे। जीरा तिल भुनने के बाद अब इसमें हम डालेंगे दो कप पानी। पहले एक कप डालेंगे, इसके बाद दूसरा कप डाल देते हैं। एक कप सूजी के लिए हमने दो कप पानी डाला है। इसी में नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। नमक को पानी में मिला लेते हैं। नमक को मिलाकर पहले हम पानी को उबालेंगे। तो गैस को हम तेज करेंगे और पानी को उबाल लेते हैं। पानी उबल रहा है। अब इसी में हम सूजी को डालेंगे। अब इसको हम बराबर चलाते हुए डो बनाएंगे। सूजी को हम बराबर चलाते रहेंगे जिससे इसमें लम्स न बने। गैस को हमने धीमा कर दिया है क्योंकि सूजी जल्दी से पानी सोख लेता है, तो इसे हम धीमी आंच पर चलाते हुए पकाएंगे। जब तक सूजी का टाइट डो न बन जाए तब तक इसे हम चलाते हुए पकाएंगे। अब सूजी पानी को सोख कर डो बन गया है। गैस को हम बंद करेंगे। अब इसे हम पाँच मिनट के लिए ढककर साइड में रखेंगे जिससे सूजी फूल जाए। पाँच मिनट के बाद ढक्कन हटाकर इसे हम एक बर्तन में निकालेंगे। क्योंकि ये बहुत गर्म है तो इसे एक बर्तन में निकालकर ठंडा करेंगे। सूजी ठंडा हो चुका है। अब इसमें दो उबला आलू डालेंगे। आलू को हमने हाथ से मैश करके लिया है, आप चाहें तो कद्दूकस करके ले सकते हैं। इसके बाद थोड़ा सा हरा धनिया डालेंगे। आधी छोटी चम्मच कुटी हुई लाल मिर्च डालेंगे। आधी छोटी चम्मच चाट मसाला डाल देते हैं, इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। अब सारे चीज़ों को सूजी में अच्छे से मिलाएंगे। जो आलू में ढोके हैं इसे हम फोड़ते हुए मिलाएंगे जिससे आलू के ढोके न रहें, क्योंकि आलू के ढोके रहेंगे तो स्नैक्स बढ़िया नहीं बनेगा। तो इसलिए इसे हमें अच्छे से मिला लेना है। सारे चीज़ों को मिलाकर चिकना डो हमने बना लिया है। अब इसमें से हम थोड़ा सा डो निकाल कर लोई बनाएंगे। पहले हाथ में हम थोड़ा सा तेल लगाएंगे जिससे हाथ में चिपके ना। अब इसमें से हम एक बड़े साइज का लोई बनाएंगे, फिर इसे चिकना करते हुए चपटा करेंगे। ध्यान रखें, स्नैक्स बनाने के लिए लोई बड़ा लें, क्योंकि ये सूजी है, छोटा लोई रहेगा तो फट जाएगा, तो इसलिए थोड़ा बड़े साइज का लोई लें। अब इसे हम बेलन से बेलेंगे, पतला नहीं बेलेंगे, थोड़ा मोटा बेलेंगे। जितना मोटा आलू पराठा होता है ठीक उतना ही मोटा हम इसे बेल लेते हैं।
इस तरह से हमने पराठे जैसा बेल लिया है। यहाँ पर हमने एक छोटी कटोरी लिया है, इसी कटोरी से हम स्नैक्स काटेंगे। अगर आपके पास इस तरह कटोरी नहीं है तो आप गिलास से काट सकते हैं या फिर कटर से काट सकते हैं। एक बार में चार से पाँच स्नैक्स हम काट लेते हैं। जो इसका एक्स्ट्रा पट्टी कटा है इसे हम निकाल कर फिर से बनाएंगे। तो इसे निकाल कर हम बाउल में रख देते हैं। इसका लेयर आप देख सकते हैं कितना मोटा है। इसी तरीके से हम पूरे डो का स्नैक्स काटेंगे। अब इसे उठाकर हम प्लेट में रखेंगे। ध्यान रखें, यह स्नैक्स बनाने के लिए सूजी का डो टाइट बनाएं, क्योंकि गीला डो रहेगा तो बनाते समय चिपकेगा। तो सूजी का डो टाइट रखें और बेलते समय इसे मोटे लेयर में बेलें। पूरे डो का स्नैक्स हमने बना लिया है। अब इसे हम तेल में तलकर दिखाते हैं। चलते हैं गैस की तरफ। यहाँ पर हमने तेल को अच्छे से गर्म कर लिया है। तेल काफ़ी अच्छा गर्म है। जितना पैन में जगह है उतना स्नैक्स हम डाल देते हैं। गैस को हमने तेज़ रखा है, इसको हम तेज़ आंच पर तलेंगे। इसे डालने के बाद तुरंत हम नहीं पलटेंगे। जब ये हल्के फ्राई होकर तेल के ऊपर आ जाएंगे तब इसे हम पलटेंगे। अब आप देख सकते हैं ये धीरे धीरे फूल कर तेल के ऊपर आ गए हैं। तो अब इसे हम धीरे धीरे पलट देते हैं। इसको हम दोनों तरफ हल्के सुनहरे रंग में होने तक तलेंगे। थोड़ी थोड़ी देर में इसे हम पलटते जाएंगे, जिससे बहुत ज़्यादा लाल ना हो और दोनों तरफ से हल्का सुनहरा रंग हो जाए। इसको तलने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है, चार से पाँच मिनट में ये फ्राई हो जाते हैं। अब ये स्नैक्स फ्राई हो गया है तो इसे हम तेल से निकाल लेते हैं। तलने के बाद आप देख सकते हैं कितने फूले फूले बने हैं। इसी तरह जो बचे हैं उसको भी हम तलेंगे। ध्यान रखें, इसे तलने के लिए तेल को अच्छे से गर्म करें और तेज आंच पर ही इसे तलें, क्योंकि धीमी आंच पर तलने से ये तेल सोख लेते हैं और अच्छे भी नहीं लगेंगे, तो इसलिए इसे तेज आंच पर ही तलें। अब ये भी फ्राई हो गया है, इसे भी हम निकाल लेते हैं। ये सूजी आलू का स्नैक्स खाने के लिए तैयार है। आप देख सकते हैं एकदम कचौरी जैसे फूले फूले बने हैं। अब एक पीस हम तोड़कर दिखाते हैं। इसके ऊपर का लेयर एकदम क्रिस्पी है और अंदर से मुलायम बना है। आप भी इस तरह से सूजी आलू के स्नैक्स बनाकर हरी चटनी या फिर केचप के साथ खाएं। अगर आप इस तरह के स्नैक घर पर बनाएंगे तो इसे बच्चे बड़े सभी शौक से खाएंगे।